जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग एलआईसी के आईपीओ के बारे में बात करेंगे। एलआईसी का आईपीओ बहुत प्रतीक्षित आईपीओ है। साल 2020 से इसका सबको इंतजार कर रहा है, मैं भी इंतजार कर रहा हूँ। लेकिन अब ऐसा लगता है कि एलआईसी के आईपीओ का जो इंतजार है, इंतजार की घड़ी खत्म होने वाली है, क्योंकि इसको लेकर दो बड़े अपडेट आए हैं जिससे ऐसा लगता है कि इस साल के फरवरी और मार्च तक, यानी कि अगले माह में या उसके अगले माह में इसका आईपीओ आ जाएगा। तो क्या है वो दोनों अपडेट, चलिए जल्दी से जान लेते हैं और वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, एलआईसी यानी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी, ये भारत के इंश्योरेंस क्षेत्र की सबसे बड़ी कंपनी है और शायद Share Market में लिस्टेड होने के बाद भारत की सबसे बड़ी वैल्यूएशन के हिसाब से कंपनी बन जाए। इसको लेकर क्या अपडेट है जल्दी से जान लेते हैं। एलआईसी का आईपीओ जो है इसी साल के फरवरी मार्च तक आ जाएगा। यह बात मैं किस आधार पर कह रहा हूँ वो आपको सोर्स बताता हूँ। दो इसके मेजर सोर्स हैं, एक फाइनेंस मिनिस्टर और दूसरा है डीपीआईआईटी के सेक्रेटरी अनुराग जैन। फाइनेंस मिनिस्टर की बात करते हैं। फाइनेंस मिनिस्टर अभी निर्मला सीतारमन जी। निर्मला सीतारमन ने शुक्रवार के दिन कहा है, पिछले शुक्रवार को, कि एलआईसी का आईपीओ इसी साल के माने इसी वित्तीय वर्ष में आने की पूरी संभावना है। अब इसी वित्तीय वर्ष मतलब फरवरी से लेकर मार्च तक। और डीपीआईआईटी सेक्रेटरी, डीपीआईआईटी क्या है मैं बता देता हूँ, department for promotion of industry and internal trade, यानी कि इंटरनल ट्रेड के जो ये एक बड़ी है उसके सेक्रेटरी अनुराग जैन, इन्होंने भी कहा है कि इसी साल के फरवरी मार्च तक एलआईसी के आईपीओ आने के पूरे चांसेस हैं, क्योंकि इसके वैल्यूएशन का काम जो बाकी था वो लगभग लगभग पूरा हो चुका है। और एलआईसी के साथ ही भारत की दो तीन और बड़ी जो सरकारी कंपनियां हैं उसका भी आईपीओ आएगा, जिसमें बीपीसीएल, बीईएमएल शिपिंग जैसी कंपनियां शामिल हैं। इसका भी आईपीओ इसी साल में आने के पूरे चांसेस हैं। फिलहाल हम लोग एलआईसी पर फोकस करते हैं और एलआईसी के बारे में जानते हैं। देखिए, एलआईसी का ये जो पूरा स्ट्रक्चर है, सिर्फ 25% हिस्सेदारी को गवर्नमेंट स्टॉक रूप में Share Market में लिस्टेड करेगी। मतलब एलआईसी का सिर्फ 25% हिस्सा ही गवर्नमेंट बेचने की तैयारी में है, बाकी का 75% हिस्सेदारी जो है गवर्नमेंट के पास ही रहेगी। और ये स्ट्रक्चर पाँच साल तक ऐसा ही बने रहेगा। मतलब पाँच साल तक एलआईसी का 75% हिस्सेदारी गवर्नमेंट के पास रहेगा और 25% हिस्सेदारी ही स्टॉक के रूप में Share Market में रहेगा पब्लिक के पास। लेकिन ये जो 25% हिस्सेदारी है उसमें से 10% हिस्सेदारी इसके पॉलिसी होल्डर्स के लिए सुरक्षित रखा गया है। पॉलिसी होल्डर्स मतलब अगर आपके पास एलआईसी का पॉलिसी है तो आपको एलआईसी के आईपीओ में अलॉटमेंट लेने के चांसेस बढ़ जाएंगे। इसलिए अगर आपके पास एलआईसी की पॉलिसी नहीं है तो पॉलिसी ले लीजिए। और जिनके पास पॉलिसी है उनको ज़रूरी है कि अपना केवाईसी कंप्लीट रखें। केवाईसी कंप्लीट करने के लिए कुछ नहीं लगता है, पैन कार्ड लेके एलआईसी के जो आ, वो एजेंट होते हैं उनसे मिलिए या एलआईसी के ब्रांच में जाइए और अपना केवाईसी कंप्लीट करा लीजिए। अब समझते हैं ये जो 25% हिस्सेदारी है, इसी 25% हिस्सेदारी का वैल्यूएशन होगा 10 से 15 लाख करोड़ रुपया और इसका प्राइस बैंड होगा 400 से 600 रुपये के आसपास। यह सिर्फ एक अनुमानित जो आंकड़ा है मैं बता रहा हूँ, अभी ऐसा फिक्स नहीं है कि इसका प्राइस बैंड यही होगा या इसका जो वैल्यूएशन है यही होगा। लेकिन पाँच साल बाद ये जो अभी स्ट्रक्चर देख रहे हैं बदल जाएगा। पाँच साल बाद गवर्नमेंट अपनी हिस्सेदारी थोड़े थोड़े करके घटाएगी, यानी कि अभी जो पचहत्तर परसेंट हिस्सेदारी गवर्नमेंट के पास है उसको घटाकर इक्यावन परसेंट करेगी और इस तरह पब्लिक के पास उनचास परसेंट एल आई सी की हिस्सेदारी आ जाएगी। यह अच्छी बात है कि पब्लिक के पास गवर्नमेंट कंपनी का जितना ज़्यादा हिस्सेदारी रहेगा पब्लिक के लिए उतना बेहतर होगा। तो I hope आपको वीडियो समझ में आई होगी, मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई डाउट है, आप कुछ नया जानना चाहते हैं तो उस कमेंट में पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया।